कप्तान जी का फरमान आया है। कहना है कि Kanwar यात्री के रास्ते में जितने भी दुकान होंगे, चाहे वह ठेला का हो, मिठाई का हो, ढाबे हो, उसमें उस दुकानदार को अपना नेम प्लेट आगे लगाना होगा। इस फरमान के क्या मायने हैं? कई लोगों का विरोध है, पूरे देश में इस फरमान को लेके सियासी बवाल मचा हुआ है। इसी पे बातचीत करेंगे हमारे साथ Amarjeet Kushwaha जी हैं, विधायक हैं माले से। सर, इस फरमान को कैसे देखते हैं सबसे पहले?
देखिए, एक तो ये फरमान लोगों की अपनी स्वतंत्रता पर बड़ा हमला है और हम लोग पहले ही कह रहे थे लोकसभा चुनाव के दौरान कि भारतीय जनता पार्टी भारत के संविधान को, लोगों की आज़ादी को और लोकतंत्र को नहीं मानती है। और इसका जीता जागता नमूना है कि भाजपा के जहाँ राज है, वहाँ उसके अपने इस तरह के फरमान आ रहे हैं, जहाँ लोगों की अपनी आज़ादी है उस पर हमले हो रहे हैं।
हम्म। हम्म।
भाई हम, हमारा ये काम है कि अपने दुकान का नाम हम क्या रखेंगे, ये हमारा जिम्मेवारी है, आप नहीं ना तय कर सकते हो, लेकिन नाम लिखना ही पड़ेगा।
हम्म।
ये बात कहना एक तरह से स्वतंत्रता पर भी हमला है, उनके उनकी आज़ादी पर भी हमला है।
हम्म
और जो सबसे बड़ी बात उसमें यह है कि भाजपा हमेशा समाज को सांप्रदायिक रंग देना चाहती है, चाहते रही है।
हम्म। हम्म।
अभी देखिए चुनाव जैसे ही बीता, Muzaffarnagar से लेकर के पूरे देश के भीतर ये सांप्रदायिक हिंसा का काम शुरू कर दिया गया, मॉब लिंचिंग का काम हुआ और जो लोग विरोध में वोट दिए उनके ऊपर भी हमले हुए, प्रताड़ित किए गए।
जी।
तो ये सारी कार्रवाइयाँ चल रही है। इस बार देश की जनता ने इसके खिलाफ ज़बरदस्त वोटिंग किया है। आज मजबूत विपक्ष उभर करके सामने आया है और मोदी जी को बैसाखी पर लाके खड़ा किया है। बावजूद भी सरकार जो हमारे देश में चल रही है, आज भले एनडीए के नाम दे दिया गया है, लेकिन इसका रुतबा पुराना ही है, पुराने ही रुतबे, कोई बदलाव नहीं आया है।
हम्म। कोई बदलाव नहीं आया।
सारे मंत्री से लेकर स्पीकर, प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों को भी अगर ले लीजिए तो उसी तरह के पूरे सारी चीज़ों को लिया गया है। और भाजपा का भी पूरा देश में एकमात्र एजेंडा है कि हिंदुस्तान के अंदर सांप्रदायिक ध्रुवीकरण किया जाए, लेकिन देश की जनता इसको लगातार खारिज करती है और मैं समझता हूँ कि इस देश के लिए शुभ संकेत नहीं है।
तो भाजपा वाले तो कह रहे हैं सर, सरकार के तरफ से जवाब आया है कि विधि व्यवस्था को सुनिश्चित करने के लिए ऐसा आदेश जारी करना पड़ा है।
विधि व्यवस्था इससे कौन सी बिगड़ रहा था भाई? आज तक विधि व्यवस्था नहीं बिगड़ा। कमरिया आज से जा रहे हैं, बरसों बरसों से कमरिया लोग जो है जाते हैं बाबा धाम और जा कर के जल चढ़ाते हैं हैं, वो लोग कभी भी और कंवरिया की तरफ़ से भी ऐसी कोई मांग नहीं उठी कि दुकानों पर नाम लिख दिया जाए, किस दुकान पर हम खाएँगे, किस दुकान पर नहीं खाएँगे।
हम्म। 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 हम्म।
हम समझ रहे हैं ये समाज के भीतर द्वेष पैदा करना, समाज के अंदर टकराव पैदा करना। हम लोग तो पहले ही कह रहे थे कि नफरत की राजनीति करने वाली पार्टी है भाजपा और नफरत फैलाना चाहती है, भाईचारा और मोहब्बत के विरोधी है।
हम्म। अभी सर एक मिनट एक मिनट सर रोकेंगे। अभी नवादा में हम लोग थे और तजिया चल रही थी, तो Hindu समाज के लोग तजिया बना रहे थे, उसमें शामिल हो रहे थे। Sultanganj में Kanwar Muslim समाज के लोग बनाते हैं। इस तरह तो Bihar में तो हम लोग देखते ही रहे हैं, लेकिन ऐसी क्या परिस्थिति आ गई, क्या लगता है, क्या मंशा रही है Yogi जी की?
देखिए, जब से भाजपा देश में शासन में आई है तब से पूरे भारतीय समाज में इस तरह के वायरस को फैलाने का काम किया है।
हम्म।
नहीं तो पहले ऐसे कोई एक दूसरे के प्रति द्वेष नहीं था, सब लोग मिलजुल करके एक दूसरे त्यौहार को मनाते थे। हमारे अपने ही गांव में, हमारे क्षेत्रों में हम लोग देखते थे कि जो मुहर्रम है, मुहर्रम के त्यौहार में महीनों से भीड़ करके Hindu लोग ताजिया का निर्माण करते थे और अपने कंधा पर ढोते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनकी उसमें भी आस्था थी और उसमें जो है लश्कर बन करके लोग Hindu समाज के लड़के घूमते थे।
हम्म। हम्म।
माटी कोड़ होता था उसमें, तो माटी ला करके अपने घर में रखते थे।
हम्म।
और जहाँ हिंदुओं का पर्व त्यौहार आता था तो हमारे यहाँ तो छठ महापर्व में भी हम लोग देखते हैं कि Muslim महिलाएं के घर में, महिलाएं अपने घर में कोसी भरती थी, छठ की पूजा करने जाती थी, दिवाली में भी लोग दीप जलाते थे, महावीरी अखाड़े में हम लोग देखते थे कि एक साथ लोग घूमते थे।
हम्म। दिवाली, हम्म। हम्म।
तो ये सारे कुछ समाज में ज़बरदस्त रूप से एक दूसरे के प्रति मोहब्बत और प्यार था, ये सब कुछ पहले से मौजूद था।
हम्म।
लेकिन इधर के दिनों में भाजपा जब से शासन में आई है तब से इसी को, इसी चीज़ को तोड़ने की कोशिश की है, नफरत पैदा करने की कोशिश की है और इंडिया गठबंधन ने पूरे देश में मोहब्बत का पैगाम लेकर घुमा और देश की जनता ने उसे पसंद किया है।
हम्म। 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 हम्म।
बाल बाल सरकार बच गई। मैं समझता हूँ कि बासठ सीटों के बारे में जो रिपोर्ट आ रहा है वो सीटों पर बहुत सारी गड़बड़ियाँ की गई और वहाँ के जिलाधिकारियों को धमकाया गया, मामूली मामूली वोटों से इंडिया गठबंधन को हराया गया।
हम्म। हम्म।
अगर वो काम नहीं हुआ होता तो देश की जनता ने इस बार सत्ता को बदल दिया था।
हम्म। सर सवाल एक और है, अयोध्या हार गई बीजेपी, फैजाबाद, उसके बाद बद्रीनाथ में भी हार गई उपचुनाव। तो क्या लगता है कि Hindu Muslim के फ्रंट फुट पे बीजेपी खेलती थी, तो क्या उसने सबक नहीं लिया अपनी लड़ाई को, या फिर इस मुद्दे को उसने और तीव्र कर दिया है?
असल में उसके पास दूसरा कोई मुद्दा नहीं है।
हम्म।
सारे मुद्दे पर भाजपा फेल हो चुकी है। पंद्रह लाख रुपया देने की वादे, नौजवानों को नौकरी देने दो करोड़ हर साल के वादे, महंगाई रोकने के जो नेशनल वादे थे, वो सारे मुद्दों पर फेल हो चुकी है।
हम्म। हम्म।
और इधर के दिनों में हमने देखा कि सेना में नौकरियों में अग्निवीर को ला करके नौजवानों के साथ विश्वासघात किया।
हम्म।
तो अब किस मुद्दे पर भाजपा जो है वोट मांगने आएगी? इसलिए भाजपा के पास अब कोई ऐसा मुद्दा नहीं रहा है। और भाजपा अडानी अंबानी जैसे बड़े लोगों का विकास चाहती है, बड़े कारपोरेट का डेवलपमेंट चाहती है और वो कभी भी देश के सारे संपत्ति को लूट कर उनके घर देना चाहती है। तो उसके पास यदि जनता के विकास के जो मुद्दे हैं वो लाएंगे तो फिर अडानी अंबानी का विकास रोकना पड़ेगा।
हम्म।
तो वो दिशा ही उसका बदल चुका है। जनता के लिए अब उनके पास कोई दूसरा एजेंडा नहीं है, तो केवल एक एजेंडा है और अभी भी उसको लगता है कि इस एजेंडा पर हमारी नैया पार हो जाएगी।
हम्म।
लेकिन अभी उपचुनाव ने फिर एक नया संकेत दिया है कि तेरह सीटों पर इलेक्शन हुए, उसमें एक निर्दलीय जीते, दो भाजपा जीती और बाकी सब सीट जो है माने इंडिया गठबंधन जीती है।
हम्म। हम्म। हम्म इंडिया।
तो इससे लगता है कि चुनाव के बाद बहुत लोगों को अफसोस रह गया कि हमने जो है इंडिया गठबंधन को थोड़ा सा जोर लगा दिया होता तो देश की तस्वीर बदल गई होती, आज संविधान और लोकतंत्र पर जो हमले हैं वो रुक गया होता।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब लोगों को जहां मौका मिल रहा है वो सही फैसला सुना रहे हैं।
चलिए अमरजीत सर थे और आपका क्या मानना है, क्या संविधान पे हमला है ये? क्या किसी के नाम जान के आप उसका सम्मान खरीदेंगे? ये बड़ा सवाल है, कैसा देश बनाना चाहते हैं आप? पूरी बातचीत पे दीजिए। Ravi Mehta, the activist, Patna.